काला कववा, जिसकी काम काम बाली आवाज असुब मानी जाती है लेकिन यही कववा आपको अपार्धन का शुआमी भी बना सकता है ऐसा कहा जाता है कि कववे को अमर्था का वर्दान प्राप्त है अपने आप कभी भी उसकी मिर्थ्यू नहीं होती तंत्र और जोति शास्त्र में कववे और इसके अलावा भी अनेक पक्षियों से जुरे ऐसे अद्बुत उपाय टोटके बताया जाते जिसका प्रियोग करवेक्ति लखपती, करोड़पती ही नहीं बलकि अरबपती भी बन जाता है अगर आपको कहीं कववे की ये चीज नजर आ जाए तो मेरे द्वारा बताये गए इस उपाय को आप जरूर करें इस उपाय को करने से आपकी किस्मत चमकते देर नहीं लगेगी, बहुत जल्द ही इसका असर आपको दिखने लगेगा तो आईए जानते हैं कि आखिर वो उपाय क्या है दोस्तों अगर आपको कहीं से कववे का एक पूड़ा काला पंक मिल जाए वो भी जो कववे के सरेशे खुद निकला हुआ हो तो उसे आप चुप चाप अपनी घर ले आए उसकी बाद कववे के स्पंक को सुद्ध पानिश धोले और उसकी बाद उसे अवाक के सुखे पत्ते पर रख कर जो अभी हम मंत्र बता रहे हैं उस मंत्र का उच्चारन एक सुआठ बार करके उस पंक पर फूक मार दे ऐसा करने से आपको बहुत जल्द ही धन की प्राप्ति होनी महसूस होने लगेगी तो आए जानते हैं कि आखिर वो मंत्र क्या है जिसका हमें उच्चारन करना है वो मंत्र है ओम काक भुशंडी नमह सर्वजन मोह मोह वश्य वश्य कुरु कुरु श्वाह ओम काक भुशंडी नमह सर्वजन मोह मोह वश्य वश्य कुरु कुरु श्वाह जी हाँ दोस्तों यहीं वो मंत्र है जिसका आपको 108 वा उच्चारन करके उस पंक पे फूक मारनी है ऐसा करने से आपको असर जल्दी दिखाई देने लगेगा उस मंत्र से आमंत्र करने के बाद कवे के उस पंक को आग लगा कर भश्म बना ले भश्म बनाने के बाद उस भश्म को एक तांबे कासे या चांदी के कटोडी में रखकर उसे सुंगंधित लोबान की धूब दे उसके बाद आपको करना है कि भश्म वाली का टोड़ी को अपने सामने रखकर फिर से 108 बार किसी माला की सहायता से मंत्र का मन ही मन जाप करना है जब करते वक्त अपना मुख दक्षिन दिशा की ओर रखे अब कव्य के पंक से बनाई भश्म का तिलक लगाकर साथ दिनों तक अपने माथे पर लगाते रहे मेरे कहने का मतलब है कि उस कव्य के पंक से जो भश्म बनीगी उसे साथ दिनों तक अपने माथे पर तिलक लगाना है माथे परतिलग करते शमय भी मंत्र का तीन बार उच्चारन करना है ये सारी विधी करने से काले का हुए कि पंक का उपाय करने के बाद आपको चमतकार दिखाई देने लगेंगे पैसे कि अब आख कितनी तेजी से होने लगेगी इसका आपको पता भी नहीं चलेगा इस उपाय से आप खुद का या अपने किसी मित्र को भी अमीर बना सकते हैं अमीर ही नहीं इस उपाय से आप किसी को भी अपना मित्र बना सकते हैं जिसे आप चाहें